हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और हम सब भी ठीक हैं। स्वागत है आपका फिर से एक नए व्लॉग में। और आज है सोमवार, साल का दूसरा दिन, मतलब दो तारीख है। और अभी हुआ सुबह सुबह का टाइम और मैं लग गई हूँ सुबह के काम निपटाने। तो यहाँ मैं कर रही हूँ डस्टिंग और <laughs> बहुत धूल मिट्टी जम गई थी क्योंकि दो दिन हो गए थे मेरे को डस्टिंग करे। परसों तो हम गए थे तो जल्दी जल्दी के चक्करों में नहीं कर पाई, जल्दी रेडी होके जाना था। और फिर कल आए थे तो लेट आए एक तो, और फिर आते ही इतने थक गए थे ना, पूरी रात नहीं सो पाए थे, तो <laughs> बस खाना नाश्ता पानी बना के और फिर सो गए थे, आराम करा था मतलब। और बस अब बाहर की डस्टिंग हो गई है सारी और अब आ गई हूँ मैं अपने रूम में। तो पहले यहाँ की चादर वगैरह सेट करूँगी और कंबल की तह करूँगी और फिर डस्टिंग करूँगी। तो बस यही सुबह के सारे काम चल रहे हैं।
और आज मैंने कपड़े भी नहीं धोए, मशीन नहीं लगाई। मैंने सोचा पहले आज साफ़ सफाई के सारे काम निपटा लेती हूँ और कल कपड़े धो लूँगी। चादर तो उस दिन धो ही दी थी, बस मेरे को धोने थे ये सोफ़ों के कवर और अगला जो बेड है सोफ़ों के पास उसकी भी चादर धोनी थी और डेली यूज़ के कपड़े यही धोने थे। तो आज मशीन लगाती तो और लेट हो जाती क्योंकि आज साफ़ सफाई के ज़्यादा काम थे, कई दिन हो गए थे सफाई करे। और हमारे घर में ना धूल बहुत ही आती है, रोड के ऊपर हो गया ना तो धूल ज़्यादा आती है, तो एक दिन ना करे ना सफाई तो इतनी मिट्टी जम जाती है। तो मैंने सोचा कल ही लगा लूँगी मशीन। तो आज मैंने कपड़े नहीं धोए, बस अब मैं नाश्ता बनाऊँगी। डस्टिंग का मेरा काम हो गया है, झाड़ू पोछा हो गया है, तो बस अब खाना खाएंगे।
अभी तीन बज गए हैं और मैं नहा धो के आ गई हूँ और मम्मी आज गई है कीर्तन में। वैसे तो साढ़े बारह बजे की कही थी उन्होंने आ जाना, लेकिन मम्मी ढाई बजे गई है लंच करके। और लंच में आज मैंने मम्मी के लिए बाजरे की रोटी बनाई थी, सुमित ने और मम्मी ने बाजरे की रोटी खाई और मैंने अपने लिए बनाए थे सैंडविच, तो फिर मैंने सैंडविच खाए थे। और बस अभी मैं नहा धो के आई हूँ और दोपहर का मेरा सारा काम हो गया है ख़त्म। और आज मैंने सिर भी धो लिया पर सुखा लिया साथ साथ में, नहीं तो ठंड लग जाती क्योंकि हमारे यहाँ अंदर बहुत ज़्यादा ठंड है, धूप तो आती नहीं, नहीं तो दोपहर में धूप में बैठ के सुखा लो सिर, लेकिन हमें तो ऐसे ही ड्रायर से ही सुखाना पड़ता है। तो बस अब भी थोड़ा सा आराम कर लेती हूँ, फिर चाय का टाइम हो जाएगा, तब तक मम्मी भी आ जाएगी। और अभी शाम के बज गए हैं चार और मैंने रख दी है चाय यहाँ बनने के लिए। मम्मी भी आ गई है कीर्तन में से, तो बस अभी चाय पियेंगे और फिर मैं जाऊंगी पार्क में घूमने के लिए।
सुमित ठुट्ठी साफ़ करने के लिए केमिकल लेके आए थे ना उस दिन, मैंने ऊपर की ठुट्ठी साफ़ करी थी, वो तो सही साफ़ निकल गई थी। और आज वही केमिकल मैंने इन ठुट्ठियों पे यूज़ किया, ये देखो थोड़ी ही साफ़ निकली, ये ज़्यादा साफ़ नहीं हुई, क्योंकि मैंने ये हार्पिक लगा के और एक दुकान पे, दुकान पे क्या गली में नहीं वो केमिकल सा बेचने वाले आते हैं बड़ी बड़ी बोतलों में, तो वो उससे साफ़ कर दी थी। ये बिल्कुल काली हो गई थी, ऐसे ही किचन की बिल्कुल काली हो गई थी। और अब मैंने किचन की भी साफ़ करी, ये भी साफ़ करी और बाथरूम की भी साफ़ करी। ये तो फिर भी थोड़ी ठीक निकल गई, किचन की तो वैसी की वैसी ही साफ़ हुई नहीं। तो देखते हैं उन पर क्या यूज़ करेंगे। <laughs> इससे तो साफ़ हुई नहीं इस केमिकल से तो, क्योंकि उन पर वो वाला केमिकल लगा के जो टाइल साफ़ करने वाला गली में बेचने आते वो लगा दिया मैंने। साफ़ करने के चक्करों में जरा ख़राब और कर दी। तो अभी इससे भी साफ़ नहीं और कोई देखेंगे और किसी चीज़ से साफ़ होंगी तो। थोड़ी थोड़ी हुई, ज़्यादा नहीं हुई। अब देखते कैसे साफ़ करेंगे।
और ये जो मेरी मछली आई है अभी बेचारी भूखी मर गई एक दिन पूरा। <laughs> जिस दिन हम गए ना परसों इकतीस तारीख को सुबह, तो सुमित बोल रहे थे कि ये वीकली बॉल डाल के चले जाते हैं, तो एक दो दिन चलती है एक बॉल, तो फिर खाना डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो सुमित ये कह रहे थे कि मैं डाल दूंगा, लेकिन उन्होंने डाला नहीं। तो फिर जब हम आए ना अगले दिन सुबह, तो मैंने फिर भी खाना नहीं डाला। मैंने सोचा वीकली बॉल तो डाल रखी है, शाम को डाल दूँगी, दो दिन चलती है एक बॉल। तो फिर जब मैं शाम को खाना डालने लगी ना, तो देखा बॉल डाल ही नहीं रखी, तो बेचारी ये दो दिन भूखी रह गई। और फिर मैंने एक तारीख को शाम को खाना डाला इन।
और आ गई हूँ मैं पार्क से घूम के, और अभी बस मैं खाना बनाने जा रही हूँ। और आज मैंने सोचा है कि मैं आज मेथी और मटर की सब्जी बनाऊंगी। तो पहले तो बैठ के मटर छील लेती हूँ, कल लेके आई थी मेथी भी और मटर भी, और कल मैंने कुछ मेथी बचा ली थी मटर आज मटर के साथ बनाने के लिए, और कुछ आटे में डाल ली थी, तो अब वही सब्जी बनाऊंगी। चलो आपको भी दिखाती हूँ मैं कैसे बनाती हूँ मेथी और मटर की सब्जी, मसालेदार मतलब मलाई वाली सब्जी बनाऊंगी। <laughs> मलाई तो मैं डाल ही देती हूँ, मलाई से है ना टेस्ट अच्छा आता है इसलिए। तो चलो लग जाते हैं अभी खाना बनाने में। तो ये मैंने मटर ले ली है और पानी अभी छिली है तो धोने धोने के लिए पानी डाल दिया है इनमें। और ये थोड़ी सी मेथी ले ली है, इसको काट लूँगी छोटा छोटा। टमाटर ले लिए हैं, प्याज ले लिए हैं, हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक, इनको काट लूँ बड़ा बड़ा।
तो मेथी और मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है और कढ़ाई में डाल लिया है तेल। और जब तेल गर्म हो गया फिर मैंने डाल दिया उसमें जीरा। और जीरा डालने के बाद फिर मैंने जो ये प्याज काटे थे बड़े बड़े ये डाल दिए हैं। और इन प्याज को है ना अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और साथ में ही मैंने मटर को उबालने के लिए पानी रख दिया था और पानी जब गर्म हो गया फिर मैंने इसमें मटर डाल दी थी। तो मैं मटर को उबाल लूँगी, उबाल के पका लूँगी। और ये देखो प्याज भी भुन गए हैं और अब मैंने डाल दिया है इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची। तो इनको थोड़ी देर पका लूँगी। और फिर मैंने थोड़े से काजू डाल दिए हैं, काजू से भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है।
और काजू डालने के बाद जब ये सारी चीज़ें पक गई, फिर मैंने डाल दिए हैं टमाटर और बस इनको अच्छे से पका लूँगी। तो ये मसाला पक गया है, प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक अच्छे से फ्राई हो गए हैं। बस गैस कर दी है बंद और अब इसको डाल लूँगी मैं मिक्सी जार में। और जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब मैं इसको पीस लूँगी और ये कढ़ाई धो लूँगी क्योंकि इसी में मेरे को दोबारा तड़का लगाना है। और अब ये मटर भी पक गई हैं, उबल गई थी अच्छे से। अब इनको मैं तोड़ के देख लेती हूँ। ये देखो अच्छे से टूट रही है ये, मतलब ये सही पक गई है। तो बस अब इस पानी को निकाल दूँ। और मटर का पानी छलनी से निकाल दिया, मतलब छलनी से छान लिया है। और दोबारा से फिर कढ़ाई चढ़ा ली है और उसमें डाल लिया है तेल, सरसों का तेल। और लंबी लंबी जो ये मिर्च है लंबी लंबी काट ली थी मैंने और पहले तेल में डाल दी है मिर्ची और अब डाल दूँगी मसाले। तो हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, ये मसाले डाल दिए थे मैंने। और बस इनको थोड़ी देर पकाऊँगी और जब ये पक जाएंगे फिर मैं इसमें डालूँगी मेथी। और मस मेथी को मैंने छोटा छोटा काट लिया था और बस इसमें मेथी डाल के और थोड़ी सी देर पकाऊंगी मैं इसको। और जब ये पक जाएगी थोड़ी सी, फिर मैंने इसमें डाल दी है ये ग्रेवी जो प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक की पीस के रखी थी। और ये थोड़ी गाढ़ी थी तो मैंने जार को अच्छे से धो के और पानी मिला के और डाल दिया और इसको पतला कर लिया है। बस अब इसको थोड़ी सी देर पका के और फिर मैं इसमें डालूँगी मटर। और मटर डाल के ढक के पकाऊंगी मैं थोड़ी देर इसको, ताकि ये मसाला जो है मटरों में भी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो नमक डालना मेरा बचा था तो अभी मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है। और बस अब इसको ढक के थोड़ी देर पका के और फिर मैं इसमें डाल लूँगी मलाई। मलाई से तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, जैसे थोड़ी तीखी भी होगी ना तो वो तीखापन भी ख़त्म हो जाएगा और टेस्ट में भी चेंज हो जाएगा। तो अभी मैंने इसमें मलाई डाल दी है और बस ये पक गई है तो मैं अब इसको बंद कर दूँगी, मलाई पिघलती रहेगी और ऊपर से डाल दूँगी धनिया। कलर भी चेंज हो जाता है मलाई डालने से, इसका थोड़ा सा सफ़ेद सफ़ेद कलर हो जाता है। ये देखो सारी मलाई मिक्स कर दी है मैंने इसमें। तो सब्जी मेरी बन के तैयार हो गई है। और साथ में ही मैंने सैलेड काट लिया था, आटा गूंद लिया था। बस अब भूख लगी हुई है तेज़, क्योंकि पार्क से घूम के आते हैं ना तो भूख लगाती है। तो बस अभी आटा गूंद दिया है तो रोटी बना लूँगी और खा लेंगे साथ साथ में गर्मा गर्म। और सब्जी सच में मैंने पहली बार बनाई है ये सब्जी मटर और मेथी की, बहुत ही टेस्टी बनी, बहुत अच्छी लगी। मैंने कभी और पहले ट्राई नहीं करी थी, पहली बार ही बनाई है। आप भी कभी ट्राई करना, अच्छी बनती है मेथी मटर की सब्जी।
और खाना खाने के बाद अभी मैं मिठाई खाने लगी हूँ। ये पेड़े हम कल परसों लाए थे जागरण से, प्रसाद है ये। और अगर मैं इस खाने के साथ गुड़ ना लूँ ना तो मेरा खाने के बाद मीठा खाने का बहुत मन करता है, तो मेरे को ये पेड़े मिल गए, बस मैं भी पेड़े खा रही हूँ खाने के बाद।
और ये देखो किचन के मेरे सारे काम निपट गए हैं, खाना बन गया है, खा लिया है और गैस वगैरह बर्तन सब साफ कर दिए हैं। और ये कढ़ाई जो है ये मैं उसमें स्टैंड में नहीं रखती क्योंकि उस दिन ये कढ़ाई रखते ही स्टैंड नीचे गिर गया। ये भारी बहुत है, बहुत ज़्यादा भारी है, तो मैं इसको आजकल यहीं रखने लग गई, सूख जाती है तब इस ड्रॉर में रख देती हूँ। तो ये भारी रखी है आज। तो चलो बस अब दूध गर्म करना बचा, अभी दूध गर्म करूंगी और इस व्लॉग का हम यहीं एंड कर लेते हैं और मिलते हैं आगे एक और नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। वीडियो देखते रहना और पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना और जो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.